सो हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है आज के एक और न्यू वीडियो में। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों ये सभी जो आप PNG देख रहे हो, जो कि मैं ये सभी PNG font हैं, जो कि आपको पता ही है कि दोस्तों ये सभी फॉन्ट का यूज आप अपने पोस्टर में कर सकते हो, यानी थंबनेल बनाने में इसका यूज कर सकते हो। तो ये सभी फॉन्ट जो कि Font PNG मैं आप सबको बना के दिया हूँ, जिसके इसका यूज करके आप अपने थंबनेल पोस्टर को बहुत ही प्रोफेशनल बना सकते हो। तो फाइनली दोस्तों इसे कैसे डाउनलोड करना है ये सभी फॉन्ट को, जो कि एक क्लिक में, तो मैं इस वीडियो में बताना हूँ, तो वीडियो को बिना स्किप के एंड तक देखते रहे। तो दोस्तों इसे डाउनलोड करने के लिए आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन को ओपन कर लेना है। तो फाइनली मैं इस जो कि डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया उस लिंक को यहाँ पे कॉपी कर रखा हूँ। तो मैं यहाँ पे गूगल में इस लिंक को पेस्ट कर देता हूँ, जैसे कि यहाँ पे उसके बाद यहाँ से मैं सर्च करता हूँ। तो फाइनली दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लिंक पे क्लिक करोगे तो डायरेक्ट इस पेज पे आ जाओगे और यहाँ पे लिखा रहेगा कि डाउनलोड लिंक। तो आपको इस पे क्लिक करके इसे डाउनलोड कर लेना है और डाउनलोड करने के बाद फोल्डर को सेलेक्ट करना है, जो कि यहाँ पे फाइल मैनेजर में आपकी चले आएगा और यहाँ से फाइल मैनेजर को ओपन कर लेना है। जैसे कि यहाँ पे मैं फाइल मैनेजर को ओपन करता हूँ, जैसे डाउनलोड फोल्डर को सेलेक्ट करना है और यहाँ पे सेलेक्ट करोगे तो कुछ इस तरह से देखने को मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पे देख रहे हो bol bam font PNG, इस पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह से इंटरफेस ओपन होगा। उसके बाद यहाँ से ओके वाली आइकन पे क्लिक करना है और यहाँ पे Password पूछा जा रहा है। तो दोस्तों वीडियो को आप अच्छा से शुरू से लास्ट तक देखे होंगे तो वीडियो में आपको 3 जगह पे Password होगा, उस Password को यहाँ पे टाइप कीजिए और आपका फाइल जो कि PNG font दिया वो आपका ओपन हो जाएगा। तो चलो यहाँ पे मैं उस फॉन्ट को ओपन करके आप सबको दिखाता हूँ। तो फाइनली दोस्तों वीडियो में जो Password मिला था यहाँ पे मैंने टाइप कर दिया। उसके बाद यहाँ से ओके वाले आइकन पे क्लिक करता हूँ। कुछ इस तरह से जैसे कि यहाँ पे देख रहे हो कि सक्सेसफुल शो हो चुका है। तो ये फाइनली आपका भी कुछ इस तरह से सक्सेसफुल होगा, जो कि Password सही दोगे तो। उसके बाद यहाँ से इस पर क्लिक करने के बाद ये जो आप देख रहे हो ये सभी फॉन्ट ओपन हो चुका है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो जो मैंने आपको वीडियो में बताया था वही सब फॉन्ट है। तो इस तरह से आप अपने फॉन्ट को यूज कर सकते हो दोस्तों और फॉन्ट को डाउनलोड करना भी सीख लेंगे। तो वीडियो आपको जरा सा भी पसंद है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और भी किसी इंटरेस्टिंग सा वीडियो के साथ मिलते हैं। तब तक के लिए।